अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। अच्छा, मुझे एक बात को लेके ना आप लोगों को क्लियर करना है, क्योंकि देखो जो भी सच बात रहेंगी, सही बात रहेंगी वो मैं करती हूँ, आप लोगों को जैसे पता ही है। फिर उसके ऊपर किसी और ने क्या बात की है या झूठ क्या है सच क्या है वो फिर मुझे नहीं लेना देना, क्योंकि ना मतलब एक पता नहीं नैना की पता नहीं कौन सी तस्वीर एक घूम रही है वाईटी के ऊपर, तो उसको लेके कुछ लोगों ने बोला कि दीदी इसके ऊपर आप बात करो, ये नैना है जो इतनी गंदी और घटिया है और लोग चलो ऐसे तो अच्छे नहीं हैं और मतलब वैक्स वगैरह भी नहीं कराते, आप लोग समझ गए ना। तो वो बात को मुझे किसी ने, दो तीन जने ने कमेंट की है, तो वो बात को क्लियर करने के लिए किसी ने मुझे कहा था तो कि आप इसके ऊपर वीडियो बनाए और इसको बताए कि ये सब गंदगी दिखाने की नहीं होती, ये वो ऐसा कुछ कमेंट था। तो मैंने बोला, मैंने सोचा कि हाँ मैं भी ये बात को थोड़ा सी ज़्यादा हाईलाइट हो गई ना ये बात, तो मैं भी ये बात की थोड़ी सी सच्चाई जो है उसके ऊपर जाऊँ और पता लगाऊँ कि सच में कोई ऐसा भी कर सकता है। अगर सीवलेस ड्रेस होती है तो आप लोगों को पता ही है कि इंसान थोड़ा ध्यान रखता है। हाँ ये भी है, अभी पता नहीं ये कोई मतलब सिर्फ और सिर्फ लेडीज़ देखती है हमारे वीडियो या कोई और भी देखता है, मुझे नहीं पता। बाकी मैं यही दिमाग में रखते हुए आप लोगों से खुल के बात करूं कि अंडर आर्म्स ज़रूरी नहीं है हर किसी के क्लीन ही होते हैं। आ, किसी किसी के पता है ना कि वो साइड इफ़ेक्ट की वजह से आ, मतलब डार्क कलर ऐसा भी हो जाता है। बाकी वो अंडर आर्म्स का जो भी पिक्चर वगैरह घूम रही है ना, उसकी असलियत में आगे आपको लगा के दिखाती हूँ, आप लोग खुद देख लेना कि सच्चाई क्या थी और आ, मतलब बताया क्या जा रहा है। तो देखिए आगे पिक्चर, फिर मैं आपसे बात करती हूँ। तो ये पिक्चर है जो नैना के बाद में दूसरी मॉडल ने पहना था, तो ये पिक्चर में भी ऐसा ही कुछ लग रहा है ना थोड़ा बहुत के जैसे अंडर आर्म्स गंदे है या जो भी है। तो असलियत ये थी कि अंडर आर्म्स की तरफ ना एम्ब्रॉयडरी बनी हुई है, तो जिसके थोड़ा साइड इफ़ेक्ट वगैरह की वजह से या आ, मतलब इचिंग वगैरह की वजह से थोड़े डार्क हो जाते हैं ना, और वो बंदा अगर पहनता है तो फिर ऐसा लगता है कि अंडर आर्म्स पूरे के पूरे गंदे पड़े हुए हैं। बाकी बात वो नहीं थी, बात क्या थी वो आप लोग ये वाली पिक्चर देख के समझ जाएंगे। और ये पिक्चर नैना की नहीं है, ये पिक्चर कोई और मॉडल की है, नैना ने पहनी थी, इसके बाद में कोई और मॉडल ने ये पिक्चर मतलब ये कपड़ा पहनी थी। तो ये पिक्चर हमें कहीं से मिली है। और आप लोग ये बिल्कुल भी नहीं सोचना कि मैं नैना की सपोर्ट कर रही हूँ या मैं किसी की भी सपोर्ट में हूँ। मैं सपोर्ट में नहीं हूँ, क्योंकि एक बार किसी ने ये भी कहा था कि।
अली है ना जो, अली के हाथ से Babar की वाइफ ने बॉटल छीना, ठंडे की बॉटल। उन लोग कोई पार्क वगैरह में बैठे थे तो उसने छीना। तो जब मैंने वो वीडियो को गौर से देखा तो पता चला कि वो बॉटल लाके उसका जो भाई है ना सुमेरा का, उसने ला के ना Babar के छोटा बेटा था ना जो, उसके सर के पास रख दिया और वो लुढ़क के ना उसके ऊपर जाने वाली थी और अली का हाथ लगाना और सुमेरा का हाथ लगाना सेम हो गया था। तो वो ऐसे दिख रहा था जैसे सुमेरा ने अली के हाथ से छीना है, हालांकि वो छीना नहीं था, सुमेरा ने अपने बच्चे के सर पे गिरने से बचाया था। आप लोगों को ये पता है ना, मैं ना तो सुमेरा की सपोर्टर हूँ, ना मैं Dilbar की, ना मैं Babar की, और ना ही तो मैं वो फातिमा जो दल्ली है उसकी सपोर्टर हूँ। लेकिन जो बात गलत तरीके से अगर आती है और मुझसे कहा जाता है कि आपने इस चीज़ के ऊपर वीडियो क्यों नहीं बनाई, आपने इस चीज़ के ऊपर बात क्यों नहीं की, तो फिर मैं जैसे बात फैली है मैं वैसे बात नहीं करूँगी, जो बात सच है मैं वो करूँगी, ठीक है। तो ये अंडर आर्म्स वाली बात भी, अगर आप लोग मॉडल का, ये मॉडल का भी हाथ का ऊपर का नीचे का पोर्शन छोड़ देंगे और खाली एम्ब्रॉयडरी के ऊपर ध्यान देंगे ना, तो इसका भी वैसे ही लग रहा है जैसे अंडर आर्म्स इसके भी पूरे भरे हुए पड़े हैं। हालांकि बात ये नहीं थी, बात वो एम्ब्रॉयडरी के वजह से आ, मतलब वो पिक्चर वैसे नज़र आ रही है, बाकी आप लोग समझ गए ना मैं क्या कहना चाहती हूँ। तो चलिए अभी बढ़ते हैं हम Dilbar की तरफ के Dilbar दुबई क्यों गया और क्या उसका खेल चल रहा है ना, उसके तरफ बढ़ते हैं।
बड़ा सा अकबर के नाम से मेरे अब्बा ने यहाँ भी खोला हुआ है, लेकिन मैं बताया नहीं। देखा, आखिरकार हम भी पहुंच ही गए। अब्बा ये आपने अच्छा नहीं किया।
को कहते हैं जितने काले मेरे बाप के साले, मतलब जितनी भी अकबर नाम की चीज़ें है ना वो सब इनके अब्बा की है। मतलब ये सीधा सीधा उंगली उठा रहा है कि दुनिया में जितने भी अकबर है ना सब इसके बाप है। इन लोगों को शर्म नाम की चीज़ नहीं है। और ये डीडी दल्ला है ना जो, तो बहुत से लोग ये भी पूछ रहे थे कि इसका नाम डीडी क्यों है, डीडी नाम क्यों रखा गया है। ये इसका असली नाम तो अहमद है, बाकी इसने डीडी नाम क्यों रखा है, सब इसको डीडी क्यों कहते हैं, तो डीडी इसको इसके लिए कहते हैं Dilbar दल्ला, ये है डीडी का फुल फॉर्म, ठीक है। और हरकतें भी सेम दल्लो वाली है ना इसकी तो। अच्छा, डीडी गया दुबई, ठीक है, वो पूरा दिन रुका, एक रात रुका होटल में, उसके बाद में वो होटल खाली करके वो आ, दूसरी जगह मतलब चला गया। तो आप लोग अपने ऊपर ही रख के सोचो कि अगर हम कहीं पे भी घूमने जाते हैं, जाहिर सी बात है सामान होता है हमारे पास में, एडजस्ट करने के लिए ही कुछ दिन कुछ घंटे लग जाते हैं और फिर एक रात रुक के वापस से होटल से चेकआउट करके दूसरी जगह जाना, ऐसा कौन-कौन करता है, कितने लोग करते हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और क्योंकि है ना Dilbar है, सितारा है, साजिद है, अक्सर ये लोग ये सब चीज़ें करते हैं। हाँ, ज़्यादातर ये लोग इसके लिए करते हैं।
कि जो दो नंबर का लोग काम करने जाते हैं ना, एक होटल में डायरेक्ट गए, रुके, वहाँ से माल वाल इधर उधर कर दिया, फिर वो होटल छोड़ देते हैं ताकि कभी कोई इंक्वायरी हुई तो पता नहीं चलेगा। जैसे कि सितारा ने कर चुका है, याद है ना आप लोगों को, मेहरान होटल और क्या नाम था यार, मैं तो होटलों के नाम भी भूल गई, और पता नहीं कौन कौन सी होटल, मतलब एक काम करने के लिए उसने तीन होटलों का नाम बदनाम की थी, है ना, ताकि पकड़ी ना जाए, पकड़ी ना जाए ना, इसीलिए इतने सारे उसने होटलों का नाम बदनाम की। उसी तरह से इन लोग भी करते। खैर Dilbar का मेन क्या इशू है वो मैं बता दूं कि मैंने बताया था ना कि आप लोगों ने ही मुझे नाम भी बताया था कि मतलब क्या कहते हैं आदमी लोग को जो सितारा की तरह कॉल गर्ल का काम करते हैं, वो नाम तो मुझे नहीं याद है। आ, बाकी ये सितारा की तरह कॉल गर्ल का काम करता है। तो जो इन लोगों को जो इसको बुक करते हैं ना, उन लोग खुद होटल वगैरह सब बुक करते हैं और उसके बाद में फिर इसको बुलाते हैं, फिर ये वहाँ पे एक रात दो रात जैसे इसको <laughs> क्या कहूँ, मतलब बोलने के लिए भी देखो ज़रा इन लोग कितने घटिया काम करते हैं। तो जैसे इनको इसको काम मिलता है उस तरह से एक रात दो रात ये वहाँ पे रहता है, फिर दूसरी होटल में इसका आ, मतलब जॉब रहती है ना, जॉब क्या मतलब घटिया काम करने के लिए फिर इसको दूसरी होटल में जाना रहता है, तो फिर ये वहाँ जाता है। कुछ लोग जिसे कि इसने एक होटल से चेकआउट करके दूसरी होटल पे गया था और वो होटल का नाम हयात या आयत ऐसा कुछ था। तो इसका वीडियो देखने के बाद में जो दुबई के है ना, वो लोगों ने मुझे एक दो जने ने कमेंट करके बताया कि दी ये जो होटल में गया है ना, वो होटल बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, ये अफोर्ड नहीं कर सकता है, ये इतना बड़ा भिखारी है जो पिछली बार गया था तो ये चिल्लर दिखा रहा था कि हम लोग को अब अफोर्ड नहीं कर सकते हम दुबई में रहना, तो हम यहाँ से निकलने की कोशिश कर रहे हैं। भीख मांगने के लिए जिस तरह से इसने किया था तो वो सबको देखते हुए हाँ बिल्कुल भी नहीं लगता कि ये होटल ये अफोर्ड कर सकता है। गोचू देखो कैसी होटल में रह रहा है और ये जाके इतनी एक्सपेंसिव होटल में बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकता है। तो और आप लोगों ने खाना देखा होगा, होटल का खाना के कितना ज़्यादा एक्सपेंसिव था, तो उससे साफ समझ में आ रहा है कि ये तो किसी और ने बुक करा है। जिस तरह से सितारा को बुक करते हैं ना, उसी तरह से Dilbar को किसी ने बुक किया है और इसके साथ साथ होटल भी सामने वाले ने बुक किया है, की है, हाँ होटल भी सामने वाली ने बुक की है और ये वहाँ पे गया था सर्विस देने के लिए। और इसका सबूत भी मैं आगे बताती हूँ। और इसके मुंह से भी ये बार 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 निकला है, हाँ मतलब जो भी बंदी थी ना, हाँ उसके लिए इसके मुंह से बार बार निकला भी है ये, हम जा रहे हैं, हम पहुँचेंगे, हम खा रहे हैं, हम सोएंगे, हम उठे हैं, हमारा रूम, ऐसे हम हम करके निकला है। और एक बार इतने बहाना करके बोल दिया आदत है ना हम बोलने की।
आदत है इसके लिए हम निकल रहा है मुंह से, मैं ऐसे बोला इसने, मतलब कि पता चल गया कि इसके मुंह से ना सच्चाई निकल गई कि ये अकेला नहीं था, वो जो भी इसको बुक की थी ना वो भी इसके साथ में थी, इसके लिए इसके मुंह से हम हम निकल रहा था।
आज तो मैं कहीं नहीं निकलूंगा, थोड़ा <clears throat> आया हूँ तो थोड़ा आबो हवा चेंज होती है तो उसकी तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन कल ग्लोबल विलेज या ऐसी ऐसी जगहों पर घूमने जाएंगे हम लोग।
सुन लिया आप लोगों ने, हम हम निकल रहा है ना, पूरी वीडियो में इसने यही किया है, हम हम। अच्छा, इसने आप लोगों ने अगर ध्यान दिया होगा कि ये जब भी लोग आते हैं ना तो तबीयत खराब होने का, थकान का, इसका उसका बहाना करके ना, आ, यहाँ नहीं जाना है, वहाँ नहीं जाना है, मतलब ये बहाना करके आ, मतलब ये बताता है कि मैं आज घूमने नहीं जा रहा हूँ, मैं कल जाऊँगा। असलियत क्या है वो तो मैंने आप लोगों को बता दिया है कि जिसके लिए सामने वाली ने अगर बुक करके इसको बुलाई है तो जाहिर सी बात है वो काम ये पहले करेगा ना, ना कि घूमने के लिए जाने के लिए तो ये नहीं गया है। आप लोगों ने देखा होगा कि इन लोगों ने मतलब कितना खर्चा किया है। पहले लोग कश्मीर गए, फिर इन लोगों ने आ, आ, दुबई गए, फिर इन लोग खुद का घर लिए, उसके बाद में ये बीच में तीन बार गांव जाके आया, अभी चौथी बार ये लोग गांव गए, अब वहां से आके डायरेक्ट दुबई गया। तो आप लोगों को लगता है कि इन लोगों के पास में इतना पैसा है कि इन लोग एक सरीका घूम घूम कर रहे हैं और इतनी बड़ी होटल में भी रहेंगे और फिर बाद में मतलब ये आराम करने के लिए, घूमने के लिए दुबई गया है। ना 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 ना, ये बात तो हजम करने वाली है नहीं। ये साफ समझ में आ रहा है ये सर्विस देने के लिए दुबई गया है और ये जो दो नंबर का ये लोग काम करते हैं ना वो करने के लिए दुबई गया है। बाकी आप लोगों को मैं आगे सबूत भी दूंगी, आगे का वीडियो आप लोग देखोगे ना तो आप लोगों को समझ आ जाएंगी और यकीन हो जाएगा कि हाँ ये बात सही है जो मैंने कहा है कि ये सर्विस देने के लिए गए हैं। आप लोगों ने अगर ध्यान दिया होगा तो इसने ये भी कहा था कि कोई सब्सक्राइबर भी मिलने के लिए आ रहे हैं, सब्सक्राइबरों से भी मिलते हैं और फिर कोई सब्सक्राइबर नहीं दिखाया इसने। तो जाहिर सी बात है यार कि लोग ये सब बहाने ठोकते हैं। आप लोगों को मैं एक और सीन याद दिलाती हूँ। हाँ, जब सितारा मेहरान होटल या क्राउन होटल, हाँ क्राउन होटल था ना, मैंने यही नाम भूल गई थी। क्राउन होटल जब गई थी तो उसने शाहरुख को ये कहा था कि कोई सब्सक्राइबर आए हुए हैं उधर पे, मुझे उनसे मिलने जाना है तो मुझे छोड़ के आओ। तो समझ गए आप लोग, सब्सक्राइबर बोल के इन लोग अपने गंदे गंदे काम करते हैं और बदनाम किसको करते हैं, सब्सक्राइबरों के नाम पे सब्सक्राइबरों को बदनाम करते हैं। बाकी लोगों के असल काम सारे काले पित्ते होते। अगर ये सिर्फ और सिर्फ घूमने गया होता ना तो ये डायरेक्ट गोचू के पास जाता, जबकि इसने वीडियो में ये कहा है कि गोचू से मैं दो तीन दिन में मिलूंगा। समझ रहे हो आप लोग, अगर के इंसान घूमने जाता है तो दो तीन दिन के बाद में मिलने की क्या जरूरत है, डायरेक्ट उसके ही पास जाता। ये भी अकेला है, वो भी अकेला गया है, ऐसा तो नहीं है फैमिली के साथ गए तो चलो अलग अलग एंजॉय कर रहे हैं।
ऐसी तो कोई बात नहीं है। और जो लोगों ने वहाँ पे बिजनेस डालने का सोचा हुआ है, जिसके ऊपर काम कर रहे हैं, तो अगर उसके लिए भी डायरेक्ट वही काम के लिए भी गया होता तो भी डायरेक्ट गोचू के पास में जाना चाहिए था इसको। लोग उन लोगों को कमेंट कर कर के पूछ रहे हैं, उम, Dilbar दल्ले को कि तुम गोचू के पास में क्यों नहीं गए, तुम उससे नहीं मिलोगे क्या, ये वो। तो कह रहा है कि मिलेंगे ना, मिलूंगा एक दो दिन में उससे मिलूंगा मैं, आप लोग ऐसे कमेंट क्यों कर रहे हो, ऐसे कमेंट ना करो, हमारे बीच में ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो जाहिर सी बात है अगर ये वहीं गया है और गोचू के पास डायरेक्ट नहीं गया, दोनों जने नहीं रुके एक ही साथ में, तो इसका मतलब क्या होता है? जाहिर सी बात है पब्लिक तो सवाल करेंगी। तो आगे पहले ये क्लिप देखिए, उसके बाद में मैं आपसे बात करती हूँ।
बाद आपको रूम दिखाता हूँ। ये इन्होंने वेलकम के लिए फूल दिए थे, <clears throat> डाले हुए थे।
तो ये रहा वो सबूत जिससे जाहिर होता है कि ये, उम, दल्ला है ना सर्विस देने के लिए गया है। हाँ, जिस तरह से मतलब वहाँ पे ना एक थैली में, आ, फूल पड़े हुए थे, आ, जब इसने एंटर किया था ना तब वहाँ पे, उम, एक थैली में फूल पड़े हुए थे और फिर बाद में आ, मतलब वो शायद से बेड के ऊपर डाले गए होंगे, बाद में फिर वो साफ सूफ किया गया तो थोड़ा बहुत फूल इधर उधर हो गया है। बाकी ये जो कह रहा है वेलकम के लिए फूल डाले गए थे, तो भाई ऐसा वेलकम मतलब डायरेक्ट रूम में वेलकम किया गया इसका। आप लोग सोचो अगर होटल वाले वेलकम कर रहे हैं, ऐसी पहली बात तो सबसे पहली बात तो ऐसी ये कौन सी हस्ती है जो इसका वेलकम किया जाए, सोचने वाली बात है ना। चलो मान लिया कि कर भी दिया वेलकम, तो होटल में घुसेगा तब वेलकम करेंगे ना, इसको फ्लावर वगैरह देंगे या कोई गिफ्ट देंगे, ऐसे करके होटल में वेलकम करेंगे। डायरेक्ट रूम में आ, गुलाब गिरा के कौन वेलकम करता है? तो ये साफ जाहिर हो रहा है कि ये आ, किसी ने वेलकम नहीं किया है, ये मतलब समझ रहे हो ना, शादी की पहली रात <laughs> ये किसी की मना रहा था वहाँ पे, इसके लिए वो रूम ऐसा दिख रहा है। और अगर इसका खुद का अकेले का अगर वेलकम किया गया तो ये डबल बेड क्यों लेता है, ये हो गया और गोचू हो गया, लोग डबल बेड क्यों लेते हैं, आप लोग ये सोचो। अगर बंदा अकेला है तो सिंगल बेड वाले रूम में भी ये शिफ्ट हो जाए, मतलब सिंगल बेड वाला रूम ले लेना, उसमें पैसा भी बचेगा इसका, भिखारी नंबर वन तो है ही लोग। तो ये डबल बेड वाला रूम लेना, फिर उसमें पूरी गुलाब की पंखुड़ियाँ दिखना और फिर वहाँ पे गुलाब की जो पंखुड़ी रहती है ना उसकी शॉपर दिखना, और फिर बाद में इसका ये कहना कि मेरा वेलकम किया गया था, तो लख लानत है छोटे गोचू तेरे ऊपर, गोचू ही मुंह में आता है, ये भी गोचू ही है, तो लख लानत है तेरे ऊपर। इतना भी झूठ मत बोल, इतना भी बेवकूफ़ मत बना पब्लिक को कि तू ये सोचेगा कि।
मैं बोलूँगा वेलकम के लिए फूल डाले और मान जाएंगे। हाँ चलो फैमिली आती साथ में, बच्चे होते तो समझ में भी आता कि चलो किसी ने कर दिया है, लेकिन इतने वेलकम के लिए फूल डाले ये तो बता दिया, लेकिन वेलकम किया किसने इसका ये क्यों नहीं बताया इसने। अच्छा एक और बात, इसकी किस्मत अच्छी थी, इसको ना वहाँ पे सोनू सूद मिल गया। तो ये अपनी ही धुनकी में कह क्या रहा है पता है, इंडिया का व्लॉगर मिला था, फिर बोलता है नहीं नहीं एक्टर मिला था। अरे भाई तुझे तो ना सोनू सूद के पैर धो के पीना चाहिए था, जिस घमंड और इतरा के तू कह रहा था ना कि वो मिला था तो मैंने उसके साथ में फ़ोटो क्लिक किया, प्रोटोकॉल रहते हैं इसके लिए वीडियो नहीं बना पाया। तो वो पिक्चर अभी मैं आगे आपको दिखाऊंगी, देखना, उसमें साफ जाहिर हो रहा है, दिख रहा है कि तू कितना बड़ा भिखारी दिख रहा है और वो सोनू सूद के मुंह से नज़र आ रहा है कि उसने तुझे भीख दिया तेरे साथ में पिक्चर निकलवा के, ठीक है। और जीते रहो इंडियन एक्टरों के, ब्लॉगरों के नाम से ही जीते रहो और अपने बच्चों की रोटी कमाते रहो। तो आप लोग है ना इसके वीडियो बिल्कुल भी नहीं देखना, लेकिन कमेंट करके पूछना ज़रूर कि दो दो तीन तीन होटलें क्यों आ, मतलब चेंज करते रहता है और कौन इसका स्वागत किया था, आ, फूल बिछा के, ये सब ज़रूर पूछना। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।